बिहार के सन ऑफ मल्ला नाम से फेमस vip party के नेता mukesh sahani के पिता की घर घुसकर हत्या कर दी गई है। हत्या के बाद शव शत विशत हालत में मिला। जब शव को देखा गया तो उनकी अंतड़ियां बाहर आ गई थी। हमला इतना भयानक था कि पेट पर मारा गया चाकू उनकी पीठ से बाहर निकल आया था। यही नहीं, बदमाशों ने चाकू से मुकेश के मुकेश के पिता के हाथ, पैर और शरीर के अन्य हिस्सों पर वार किया था। बदमाशों ने यह वारदात इस तरह से अंजाम दिया कि jeetan sahni को संभलने का भी मौका नहीं मिला। वह जहाँ बैठे थे वही दम तोड़ दिया। वहीं अब तक हत्या का मकसद साफ नहीं हो पाया है। मंगलवार की सुबह मौके पर पहुंची फॉरेंसिक टीम ने mukesh sahani के पिता jeetan sahni की लाश की जांच की। वहीं फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक हत्या करीब 10-11 बजे के आसपास की गई। जिस धारदार हथियार से हत्या की गई उस हथियार की लंबाई लगभग 10 से 12 इंच थी। अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि अगर मकसद चोरी का था तो चोर इतना बड़ा हथियार क्यों लेकर आएंगे। ऐसे हथियार आमतौर पर नेपाल के लोग अपनी सुरक्षा के लिए रखते हैं या तो कसाई इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल यह भी उठता है कि आमतौर पर 10-11 बजे तक लोग जगते रहते हैं, हमला कैसे हो सकता है। परिजनों के अनुसार घर का मेन गेट बंद था और हत्यारे पीछे से घर में घुसे और छत से वो सीढ़ियों के रास्ते मुकेश के पिता के घर में दाखिल हुए। हालांकि एसपी darbhanga ने अपने बयान में बताया कि इस घटना को अंजाम चोरों ने दिया है, लेकिन बिहार पुलिस अन्य सवालों पर चुप्पी साध लेती है। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस ने बताया कि इस मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित कर दी गई है। उधर खुद mukesh sahani भी इस मामले में फिलहाल कुछ भी कहने से बचते नजर आ रहे हैं। वहीं इस घटना को लेकर राजनीतिक दलों ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने सोशल मीडिया एक्स पर कहा कि mukesh sahani जी के पिताजी की हत्या अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण एवं निंदनीय है। मैं सरकार की तरफ से बिहारवासियों को ये आश्वस्त ये आश्वस्त करता हूँ पैच मैं सरकार की तरफ से बिहारवासियों को ये आश्वस्त करता हूँ कि हत्या में संलिप्त अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा और उन्हें जल्द से जल्द सज़ा दी जाएगी। वहीं पूर्णिया से सांसद और कांग्रेस नेता पप्पू यादव ने बिहार सरकार को घेरते हुए कहा कि पूर्व मंत्री mukesh sahani जी के पिता jeetan sahani जी की darbhanga में निर्मम हत्या बीजेपी के रावण राज की पुख्ता प्रमाण है। हत्या दर हत्या से कोहराम मचा है। नीतीश जी के शासन का इकबाल खत्म हो गया है। अब प्रशासन अपराधियों के बजाय निर्दोषों को फंसाने का निजामबन बन गया है। मुकेश जी के हम साथ हैं। आपको बताते चले कि mukesh sahani बिहार सरकार में मंत्री रह चुके हैं। इस लोकसभा चुनाव में वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा थे, लेकिन इस बार उनके खाते में कोई सीट नहीं आई।